Guys welcome back to Students Buzz और स्वागत है आप सभी का आज की शानदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ICAR ICAR यानी कि Indian Council of Agricultural Research, जो इसका एग्ज़ाम है वो आपका एनटीए कंडक्ट कराता है। एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। तो इस जो एग्ज़ाम है इसको क्वालिफाइंग करने के बाद आपका जो ICAR की काउंसलिंग है, काउंसलिंग पूरा जो समाप्त हो जाता है, तो उसके बाद ICAR आपको एक स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है और वो स्कॉलरशिप के लिए आपकी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया और कौन-कौन से ऐसे उसके रूल एंड रेगुलेशन होते हैं जो कि आपको फॉलो करना है, तभी आपको जो ICAR की स्कॉलरशिप है वो आपको प्रोवाइड की जाती है। तो इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे ICAR की स्कॉलरशिप के बारे में और ये आपको कैसे मिलता है, इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें करनी होती हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइस, आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे, इस वीडियो से यदि आपको डेफिनेटली कुछ मिले, यानी कि इस वीडियो से आपका बेनिफिट हो, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से क्या है कि थोड़ा सा हमें मोटिवेशन फील होता है और हमें भी आगे आपके लिए अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन लाने का मन करता है, ठीक है। सो गाइस, यहाँ पे हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, इसमें जो हम आपको इसमें Official website पे आ चुके हैं, ICAR की एजुकेशनल जो पोर्टल है, और इस पे आने के बाद देखिए हम आपको पूरा प्रोसेस आपको बताएंगे कि आखिर इसके रूल एंड रेगुलेशन को आप कहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे मैं आपको पूरा प्रोसीजर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो इनका Official website है, यहाँ पे आने के बाद आपको नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप पे क्लिक करना है। एंड गाइज, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। इससे आपको जो भी आपके डाउट्स होते हैं कि ICAR कितना स्कॉलरशिप पीजी और यूजी स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करती है, वो सभी आपका यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग जब ये वेबसाइट है, बहुत ही कमाल की वेबसाइट है गाइज। एक चीज़ आपको बता दूँ, इसका लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो यहाँ पे नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप पे आपको क्लिक करना है और इस स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग आपको जो भी अपडेट्स चाहिए उसके रिगार्डिंग आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। TELEGRAM ग्रुप का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो आइए हम बात करते हैं नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप जो कि ICAR के एस्पिरेंट्स को मिलती है और इसका जो एलिजिबिलिटी है, तो ये इसके लिए सबसे पहले आपको ICAR की जो ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है इसमें आपको पार्टिसिपेट करना होता है। और यहाँ पे जो स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप, ये आपको अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को प्रोवाइड की जाती है, जो स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेते हैं। और वो जो यूनिवर्सिटी होती है वो आपके यहाँ पे जो क्राइटेरिया वो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि आपकी यूनिवर्सिटी है कहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन से बेनिफिट्स जो इसके बेनिफिशरी हैं, यानी कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी में कितने कितने स्टूडेंट्स को इसमें स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा रही है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो लिस्ट है यहाँ पे क्लियरली दिया गया है कि Sardar Vallabh Bhai Patel University of Agriculture and Technology Meerut में इसमें यहाँ पे जो यहाँ पे लाभार्थी हैं, हिंदी में बात करें तो बेनिफिशरीज का मतलब यही होता है। तो 219 लोगों को करंटली यहाँ पे स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा रही है। और I V R I की बात करें तो यहाँ पे 115। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि आपकी जो भी आगे यूनिवर्सिटी होने वाली है, यदि आप आई सी आर के इस समय प्रिपरेशन कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, या फिर इस समय आपकी काउंसलिंग जो हो रही है उसमें पार्टिसिपेट कर लिए हैं, आपको यूनिवर्सिटी अलॉट हो चुकी है, तो आपको इसी के रिगार्डिंग आपको चेक कर लेना है कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटी में कितने से कितने सीटों पे आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा रही है। और ये ओवरऑल है, ठीक है, यानी कि यूजी और पीजी स्टूडेंट्स को मिलाकर समराइज कर दें तो ठीक है। और यहाँ पे देखिए सभी यूनिवर्सिटियों में कितने कितने बेनिफिशरीज हैं उनका लिस्ट दिया गया है। सो गाइस यहाँ पे यदि हम बात करें कि इसका जो मेन आपका क्राइटेरिया है वो क्या होता है, ठीक है, तो इसके लिए हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि इसका जो Official website है उस पर आपको विजिट करना है और जो पूरा प्रोसेस है वो मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो हाँ, यहाँ पे देखिए डाउनलोड्स पे क्लिक करना है। डाउनलोड्स पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे पढ़ यहाँ पे आपको बताते हैं कि इसकी जो मेन गाइडलाइंस है वो क्या है और इसके लिए क्या rule and regulation, criteria, eligibility क्या होती है और आपको इसका जो प्रोसेस है वो कैसे करना होता है यदि आपको ये स्कॉलरशिप चाहिए। तो ये जो एक चीज़ और आपको बता दूँ कि यहाँ पे कुछ यहाँ पे करेक्शन है, इनका Official website तो यही है, बट यहाँ पे जो इनकी गाइडलाइंस है नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप के लिए, इसमें थोड़ा सा टर्म्स एंड कंडीशन में थोड़ा सा मुझे यहाँ पे मिस्टेक है, उसको मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि थोड़ा सा ये ब्लर क्यों नहीं अभी तक आ रहा है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं कि स्कॉलरशिप में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले आपके पास एक चीज़ होनी चाहिए, वो ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो आप एन टी ए के द्वारा conduct A I triple E exam से आपको पार्टिसिपेट करना है। उसके बाद जो आपकी यहाँ पे एडमिशन हो जाती है एग्रीकल्चरल रिसर्च जितने भी आपके इंस्टीट्यूट हैं, यदि पीजी के स्टूडेंट हैं या फिर हम बात कर लेते हैं एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ में यदि आप यूजी के स्टूडेंट हैं, तो ये जो स्कॉलरशिप है यहाँ पे देखिए करेक्शन है। यहाँ पे इस समय जो करेंटली सिचुएशन है उस समय यूजी के स्टूडेंट्स को जो स्कॉलरशिप है वो तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिल रही है, ठीक है। तीन हज़ार रुपये आपको पर मंथ मिल रही है इस टाइम। और यदि हम बात करें कि स्कॉलरशिप के लिए क्या क्राइटेरिया है, ठीक है, तो देखिए यदि आप एक यूजी के स्टूडेंट हैं तो आपका जो क्राइटेरिया है, है वो ये है कि आपको सबसे पहले जो आपकी एडमिशन है, आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो आपकी स्टेट से आउटसाइड होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। यानी कि नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप ICAR के द्वारा जो प्रोवाइड की जाती है यूजी स्टूडेंट्स के लिए वो है आपकी तीन हज़ार रुपये इसके लिए, ठीक है। तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं यदि आप अपने आउटसाइड जो आपकी डोमिसाइल है उससे आउटसाइड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आता है कि आपको अपने एकेडमिक्स जो आपका कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा तो क्लास में आपको एक आपका जो मार्क्स है वो आपका अच्छा होना चाहिए। और मार्क्स कितना अच्छा होना चाहिए उसके लिए मैं आपको बता दूँ कि आपका जो एकेडमिक सेक्शन है वो सभी आपको पार्ट जो होता है तो उसमें आपका सेवन जो आपका क्राइटेरिया है, यानी कि जब आपका एडमिशन हो जाता है तो आपको सेवेंटी जो सेवन सी जी पी ए है ये आपको मेंटेन करके रखना होता है, ठीक है। सेवन सी जी पी ए से यदि आपका मार्क्स कम होता है तो आपको ये आ, स्कॉलरशिप है वो आपकी रोक दी जाती है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और ये जो स्कॉलरशिप है, ये जो पैसा है, ये पैसा ICAR सबसे N T A sorry N T S national scholarship, ये है आपका जो कॉलेज के हेड को वहाँ पे भेजता है, उसके बाद ये आपके ट्रांसफ़र कर देते हैं। और ये जो पैसा है आपका हर, जैसे कि ये मंथ है, किसी कोई मंथ है उसके अगले जो मंथ आने वाला है उसके फर्स्ट या सेकंड डेट को आ जाता है आपके डायरेक्ट अकाउंट में। एंड गाइस इसके एक और एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपको आपकी यूनिवर्सिटी में कोई भी स्ट्राइक होता है, हड़ताल होता है, तो इन सभी चीज़ों या फिर इलीगल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करना है। ऐसा करने पर आपकी जो स्कॉलरशिप है वो रोक दी जाती है और आपको आगे से स्कॉलरशिप प्रोवाइड नहीं की जाती है। एंड गाइज एक चीज़ आपको और बता दूँ कि यदि आपकी जो स्कॉलरशिप है वो मिल रही है तो इसके दौरान आपको कोई भी अदर जैसा जॉब है, पार्ट टाइम जॉब है, ये सभी चीज़ें नहीं करनी है। ऐसा करते हो यदि आपको यूनिवर्सिटी को पता चल जाती है या फिर कोई कंप्लेन कर देता है तो ये सभी जो आपकी स्कॉलरशिप है वो भी रोक दी जाती है। एक चीज़ और आपको यहाँ पे बता दूँ गाइस कि जो आपका ये पैसा है या आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में आता है और उसके बाद जो आपका ये NTS है, NTS ये भी चीज़ें करता है कि आप यदि जो कोर्स आपको अलॉट हुआ है ICAR के थ्रू तो आपको उसी कोर्स के दौरान आपका जो भी फोर ईयर का होता है आपका, यदि यूजी की बात करें तो फोर ईयर के दौरान आपका ये जो प्रोसेस होता है, इस दौरान आपको जो कोर्स अलॉट हुआ है केवल आपको उसी में स्टडी करना है, तभी आपको ये चीज़ें मिलती हैं, अदरवाइज ये आपकी स्कॉलरशिप आपकी जो है वो नहीं मिलती है। और जो आपका स्टडी है यदि आप बीच किसी वर्ष बीच में अपना क्विट कर देते हो तो आपको आगे से स्कॉलरशिप नहीं प्रोवाइड की जाती है। तो यही सभी चीज़ें हैं जो आपको बहुत सारा स्टूडेंट्स को इसके रिगार्डिंग आई थिंक कन्फ्यूजन होगा, तो ये सभी चीज़ें दूर हो चुका होगा। एंड गाइज एक चीज़ और आपको बता दूं कि यार प्लीज़ प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको लगे कि इससे आपका बेनिफिट हुआ है तो डेफिनेटली आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। डेफिनेटली यदि आपका इस चैनल से बेनिफिट हो रहा है तो यार तभी आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, अदरवाइज आपको यदि लगे कि आपसे इसका बेनिफिट नहीं हुआ है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना है। वन मोर थिंग यहाँ पे हम आपको बता दें कि ये जो स्कॉलरशिप का आगे का मतलब फॉर्म आपको कैसे फिल करना होगा, तो इसके रिगार्डिंग जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है वो आपका तीन हज़ार रुपये के लिए आपको आगे बताएंगे कि आपको इसका जो फॉर्म है वो कैसे फिल करना है और आगे आपको अपने से कुछ नहीं करना है, ठीक है। आपकी यूनिवर्सिटी ही आपको गाइड करेगी। तो उसके बाद आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है आपकी यूनिवर्सिटी ही आपको बताएगी इसके रिगार्डिंग, ठीक है। और ये जो स्कॉलरशिप है केवल एक बार मिलती है और इसके रिगार्डिंग अगर आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर रही है तो आप वो स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं है। यदि आपको ICAR की स्कॉलरशिप चाहिए तो केवल ICAR की मिलेगी, अदरवाइज आपको स्टेट यूनिवर्सिटी अगर आपको वही प्रोवाइड करती है तो वही मिलेगी, यानी कि आपको केवल एक ही स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग देख सकते हैं, यदि आपको स्टेट यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप ज़्यादा मिल रही है तो आप उसमें पार्टिसिपेट कीजिए, अदरवाइज ICAR की स्कॉलरशिप मिल रही है तो इसमें आप लोग पार्टिसिपेट कीजिए यदि उससे कम मिल रही है, ठीक है। तो आई थिंक आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी। सो गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को यार लाइक कर देना और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप सिंपली Students Buzz सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। एंड गाइज एक चीज़ और आपको बता दूं कि अभी भी एट्टी फोर परसेंट स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए देख रहे हैं, तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया कीजिए। और इस वीडियो को अच्छी लगी हो तो यार लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से जरूर शेयर कर देना। यदि आपके कोई क्वेश्चन या फिर क्वेरीज रह गए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिए, या फिर आप हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो चैनल पर ज्वाइन बटन आ चुका है, आप एज ए मेंबर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको फुल सपोर्ट, लाइव चैट सभी चीज़ें आपको फैसिलिटी दी जाती हैं जैसा आप प्लान ज्वाइन करेंगे। So thanks for watching and all the best आप सभी को, and keep studying, keep supporting.